ये स्टैट है आज India में?
इतना हो गया। नहीं तो हर घर में एक तो है ही है डायबिटिक पेशेंट।
बिल्कुल है सर। प्री डायबिटिक तो मोस्टली ही है।
हाँ, प्री डायबिटिक की तो वैसे ही हो गया मोस्टली। अभी प्री डायबिटिक जो है ये एक सिस्टम ऑफ Ayurveda ने या सिस्टम ऑफ हेल्थ ने एक लोगों को समझाने के लिए ये चीज़ पेश करी है कि अभी संभल जाओ, नहीं तो आगे खतरा है।
हम्म। हम्म।
प्री डायबिटिक का मतलब तो उन्होंने देखा प्री वेडिंग कर रहे हैं लोग, हम भी कुछ प्री कर दें, तो उन्होंने भी कर दिया कि प्री डायबिटिक कर दो लोग।
<laughs> हाँ, हाँ, हाँ।
तो, तो अब प्री डायबिटिक जो लोग हैं, अगर वो मेथी दाना 20, कलौंजी के 10 दाने और चने काले 40 दाने पानी में भिगो दें रात को, सुबह उठ के चबा चबा के खाएं, चबा चबा के खाएं।
हम्म।
और जब वो चबा चबा के खाते हैं तो मुंह का सलाइवा जो है वो पेट में जाता है। अब वो जब जाता है तो प्री डायबिटिक को 10-12 साल के लिए फ्री कर देता है।
होएगी नहीं डायबिटिक। मेरी मदर है प्री डायबिटिक, ये आपने इतना अच्छा सॉल्यूशन बता दिया ना।
हाँ, कर दो, कमाल है, करके देखो एक महीने के बाद ना thank you बोले बेटा।
ठीक है, thank you Goyal साहब।
हाँ बोलेंगे कि गोयल साहब के पास जाना, उससे लेना कुछ नहीं, दे के आना कहेंगे।
बिल्कुल।
<laughs> है ना, तो मैं शगन लेने के लिए तैयार हूँ।
<laughs>
तो दूसरी, दूसरी बात कि एक, अ, इसके अंदर जो लोग मांगते हैं कि सर शुगर के कारण वीकनेस है, उनको हम एक्स प्लस वगैरह तो खिलाते ही खिलाते हैं क्योंकि ये तो नेचुरल चीज़ है।
हम्म। ठीक है।
लेकिन हम उनको बोलते हैं कि भाई जब तक आप हमारे पास नहीं पहुंच पाते, एक्स प्लस तक नहीं पहुंच पाते, एनर्जी टॉनिक तक नहीं पहुंच सकते, तब तक आप अपने रसोई घर में पहुंचो। 5 बादाम, 5 किशमिश और 1 अखरोट और 1 अंजीर, 4 चीजें।
ओके। हम्म। अंजीर।
अंजीर कहते हैं, कहावत है कि जो खाए अंजीर उसकी मजबूत बनेगी जंजीर। जंजीर मतलब रीढ़ की हड्डी, हाँ स्पाइनल, तो <laughs> स्पाइन जो है, तो मतलब कहने का कि अंजीर हो जो है वो आपके डाइजेशन सिस्टम को ठीक करता है, पाचन क्रिया को ठीक करता है, खून की मात्रा को बढ़ाता है।
अच्छा।
तो उसको अगर हम लेते हैं, चारों चीजों को रात को भिगो देते हैं एक, एक कटोरी में, और मेथी कलौंजी और काले चने एक कटोरी में।
ठीक है।
सुबह उठो, पहले ब्रश करने के बाद कलौंजी मेथी खा लो, पानी भी साथ में पी लो, और उसके बाद जो ड्राई फ्रूट भिगो के रखा, 20 मिनट के बाद ड्राई फ्रूट खा लो, पानी गिरा दो, उसका पानी नहीं पीना।
हम्म। अच्छा।
तो अगर ये आप करते रहोगे 5 साल, 6 साल, 10 साल, आपको हो गए यार कमाल है, शुगर क्यों नहीं आ रही <laughs> टेस्ट करने पे।
हाँ, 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 हाँ।
ऐसा आनंद है इसका।
मतलब डायबिटिक, प्री डायबिटिक पेशेंट का ये इलाज हजारों साल पहले ग्रंथों में लिखा था। अभी लोगों को पता चला कि प्री डायबिटिक भी होता है पेशेंट, लेकिन 120 तक जो शुगर है खाली पेट, उसको हम आयुर्वेद वाले तो नहीं मानते कि शुगर है।
हम्म। अ, यही गोयल साहब मेरा ना बात का प्रश्न था, मैं अभी ला रहा हूँ। हमने अभी इस दौर में इतनी बीमारियां देख ली, हर अगले दिन इतनी बैड न्यूज़ आती है, इतना कुछ आता है, मतलब शायद समय बदला है, स्लीप शेड्यूल बदला है, खाना पीना, बहुत सारे तौर तरीके बदले हैं, खान पान बदला है।
खान पान बदला है।
सर आप ना ये इन सारे लोगों को जो ये गलतियां कर रहे हैं, इन सबको एक सुपर फूड बता दो कि यार अपनी डाइट में, जैसे आपने अभी आंवले का बताया, एक और कोई सुपर फूड बता दो जो यार ये इन्वॉल्व कर लो तो आधी से ज्यादा प्रॉब्लम कहीं ना कहीं खत्म।
अक्सर बताता हूँ, अक्सर मैं बताता हूँ,
प्लीज सर।
त्रिफला अमृत पाउडर,
त्रिफला चूर्ण,
त्रिफला अमृत पाउडर, त्रिफला चूर्ण अलग चीज है, त्रिफला अमृत अलग चीज है।
बहुत सुना है सर त्रिफला के बारे में, क्यों?
कमाल की चीज है।
क्यों?
जो त्रिफला है उसमें हरड़ बेहड़ा आंवला बराबर मात्रा में डालकर देते हैं।
आंवला मैं समझ गया, हरड़ कैसा होता है?
हरड़, हरत की होती है, हरड़ लंबी सी होती है, इसका मुरब्बा भी आता है।
अच्छा,
ये पेट को, पेट गट हेल्थ के लिए सबसे बढ़िया होता है।
ठीक है।
और फिर इसमें एक बहेड़ा होता है, बहेड़ा भी एक गोल सा फल है, गॉड का दिया हुआ, पेड़ों पर लगता है। और वो जो होता है वो थायराइड ग्लैंड को सही करता है। और गट हेल्थ ठीक हो गई, थायराइड ग्लैंड ठीक हो गया। जो आंवला है, जो लोग बचपन में गलतियां करते हैं, भाई साहब कसम खा लो, चाहे आप जितनी मर्जी, मैं खा लूं जितनी मर्जी, सबने किया है बचपन में वो गलती वाला काम, शादी से पहले वीर्य की वेस्टेज सबने करी है।
क्या? क्या सर? अच्छा, समझ गया, बिल्कुल। बहुत
कोई ऐसा इंसान नहीं बचा गॉड की तरफ से जो जो प्रक्रिया है वो सबने निभाई है, चाहे वो कहता है मैं कितना ही बड़ा धर्मात्मा क्यों ना हूँ, उसने ये बारह से
हम्म। प्रॉब्लम कहाँ आती है सर पता है? वो ऑनलाइन देखते हैं, वहां पे तो जाता है कि मास्टरबेशन तो सेफ है।
हाँ। हाँ, सेफ नहीं है, लेकिन वो सेफ है आ, लेकिन एक्सेस मात्रा में कोई भी चीज़ सेफ नहीं है। तो उस समय जब हम वीर्य वेस्ट कर लेते हैं तो उस चीज़ को पूर्ति के लिए आंवला,
आंवले का वो भी बेनिफिट है।
आंवला जिन लोगों को सपन दोष होता है, नाइट फॉल होता है, लड़कियों को लिकोरिया हो जाता है, लड़कियों के अंदर वाइट डिस्चार्ज होता है, त्रिफला पाउडर, तीन फलों का त्रिफला अमृत, हरड़, बहेड़ा और आंवला, वन टू एंड फोर का ये ध्यान रखना, वन टू एंड फोर आता है।
हम्म। जी।
जैसे नंबर वन पे आ गया हरड़ बोला मैंने एक, बहेड़ा बोला दो, आंवला बोला चार।
जी। तो अच्छा।
सौ ग्राम, दो सौ ग्राम, चार सौ ग्राम की मात्रा लेके इसको बनाया जाता है, जो असली गिटक गिटके हटा के, और इसको धूप में नहीं सुखाना, छाया में सुखाया जाता है।
हम्म।
मतलब जो हमारे वैद्य बनाते हैं प्रॉपर तरीके से बनाते हैं। और इसके अंदर फिर हम डालते हैं कलौंजी का एक्सट्रैक्ट टेन परसेंट।
कलौंजी।
हाँ, उसको डालने से, अब कलौंजी के बारे में बहुत सारी धारणाएं हैं, लेकिन एक बहुत बड़ी इसके लिए महत्वपूर्ण बात है जो बता दूं मैं आपको।
ओके।
वो है कि एक मौत को छोड़ करके, बस मौत को नहीं रोक पाती ये, अदरवाइज हर बीमारी पे ऊपर काम करती है।
कलौंजी अकेले?
तो उसमें क्या है, आ, जो त्रिफला हम देते हैं उसको लेने से कितनी ऐसी बीमारियां हैं जो ठीक होती हैं। अब जैसे आपने बोला कि एक सुपर फूड, अब ये सुपर फूड है, कोई भी पुरुष है, लड़का है, बुजुर्ग है, उसके लिए है कि पाँच ग्राम त्रिफला शाम को पाँच बजे पानी के साथ खाएंगे तो बोलेंगे तीन महीने में थैंक यू गोयल साहब।
जी। हम्म।
तो दूसरी बात यह है कि जो महिलाएं हैं उनके लिए जो त्रिफला है ये रात को पानी में डालना एक चम्मच, सुबह खाली पेट पीना है, ये ध्यान रहे, क्योंकि महिलाओं के लिए इसका यही तरीका है गट हेल्थ को मजबूत रखने का, क्योंकि लेडीज का गट हेल्थ आजकल बहुत कमज़ोर हो रहा है, फैटी लीवर हो रहा है और गुर्दे में पथरियां हो रही हैं, किसी की किडनी में पथरी, किसी के वो अपना गॉल ब्लैडर में पथरियां हो रही हैं।
हाँ। अच्छा। गॉल ब्लैडर में हो रही है।
ये सब चीज़ों को जो त्रिफला है ना जी, जब हम लेते हैं इसको तो आप देखेंगे दो या तीन हफ्ते के अंदर अंदर आपको ऐसे लगेगा कि आपका लीवर इस तरह से साफ हो गया, बिल्कुल क्लीन हो गया, जैसे डिटर्जेंट एक कपड़े को वॉश कर देता है।
हाँ।
आनंद, ये है सुपर फूड।
ये है सुपर फूड।
बाकी जिसको मर्जी सुपर फूड कह लो, लेकिन सबसे सुपर फूड ये है त्रिफला, जिसको कोई भी वैद्य, कोई भी डॉक्टर, कोई भी नॉर्मल इंसान इस बात को जुटला नहीं सकता।
त्रिफला।
बात वही करेंगे जो बात थैंक यू लेके आई।
आप कह रहे हैं मास्टरबेशन गलत नहीं होता, एक्सेस गलत होता है, ज्यादा करते हैं तो वो गलत होता है, है ना?
हम्म। हम्म हम्म।
तो ठीक है, शायद ऑडियंस समझ गई होगी कि ज्यादा नहीं करना, और ज्यादा फ्रीक्वेंसी क्या होनी चाहिए और क्या वैसे नॉर्मल टाइम में क्या हैबिट्स हो सकते हैं। हम शिलाजीत बहुत सुनते हैं, अश्वगंधा बहुत सुनते हैं, गोक्षुरा बहुत सुनते हैं, लोगों की आदत हो गई है कि नॉर्मल जाएंगे, मंगवा लेंगे, खाने लग जाएंगे।
हम्म। हम्म।
क्या ये चीजें हेल्प करती हैं?
भी इसको ऐसा नहीं लेना चाहिए, बिना डॉक्टर या वैद्य की सलाह से नहीं लेना चाहिए।
ओके।
या फिर जो प्रोडक्ट ओटीसी में पास हो,
हम्म।
गवर्नमेंट ने पास किया हो कि इसको ओटीसी कोई भी खा सकता है, किसी भी उम्र में, किसी भी टाइप से, वो लेना चाहिए। अब जो गोक्षुरा है, कई बार बाथरूम ज्यादा आने लग जाता है,
ओके।
यूरिन बहुत ज्यादा पास होता है। अब अश्वगंधा है, कई बार गर्मी करती है, नर्व सिस्टम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
बिल्कुल।
अब दूसरी शिलाजीत है, वो हाँ, वो भी कई बार गर्मी करती है।
शिलाजीत, शिलाजीत से बहुत मिसकंसेप्शन।
अब शिलाजीत जो है वो टेस्टोस्टेरोन लेवल को अप करती है।
हम्म।
अब टेस्टोस्टेरोन लेवल जब बढ़ेगा तो नेचुरली आपकी स्ट्रेंथ बढ़ेगी और फर्स्ट या सेकंड टाइम में प्रेगनेंसी होएगी, इतना वीर्य स्ट्रांग हो जाता है उससे। हाँ, वो जो हमने बनाया कैप्सूल एक्स प्लस, उसमें हमने ये सब कुछ डाला है, अश्वगंध, शतावर, शिलाजीत, गोक्षुरा, और ये जायफल, जवित्री, सफ़ेद मुसली, सालब पंजा, सालब मिश्री, ये वो चीज़ें हैं जो, हाँ, ये वो चीज़ें हैं जो वीर्य को थिक कर देती हैं और स्टेमिना बढ़ा देती है।
हम्म। एक्स प्लस में सब है।
और जो पेशेंट है उसको लगता है कि यार आज तक हम यूं ही पैसा लुटाते रहे, और ये तीन हज़ार की बॉटल एक महीना चलती है।
हम्म।
ये भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा लूट है इसमें, थ्री थाउजेंड, क्योंकि इसमें गोल्ड डला है। पहले ये उन्नीस सौ अस्सी रुपये की थी, अब ये थ्री थाउजेंड की होगी।
अच्छा।
अब गोल्ड का और रेट बढ़ेगा तो ये और बढ़ेगी, क्योंकि भस्म तो जब वो तो डलेगा ही डलेगा जी, वो तो बिल आता है, बिल से डालते हैं।
<chuckles> क्योंकि रियल गोल्ड डालते हैं आप।
हमारे पास सारा सबूत प्रूफ रखते हैं ताकि कोई ऐसी चीज़ लगे ना, क्योंकि ये चीज़ मैंने ऐसी दी है जी दुनिया को, मतलब रोते चेहरे हंस पड़े हैं।
हम्म।
एक चीज़ मैं बताऊं, जब आपके शरीर में जान है ना जी, तब आप सब कुछ है।
जी।
राइफल पड़ी है ना, उसमें गोली डली है तो चलाओगे, नहीं तो पड़ी है डंडा है। मतलब कहने का कि अंदर जान होनी चाहिए, अंदर जान होनी चाहिए, असला उसके अंदर बारूद होना चाहिए, तब जाकर के आपका वजूद है, वरना वो उसका बेचारी का क्या वजूद, लक्कड़ का मुट्ठा है, है ना।
चलानी भी ज़रूरी है। <chuckles> हाँ। हाँ।
<laughs> तो ये चीजें जो हैं, अ, हम लोगों को बताते हैं कि भाई साहब अगर जिंदगी में सही में जीना है, एक त्रिफला पाउडर, एक पंचम हल्दी और एक ये एक्स प्लस गोल्ड और इस तरह की जो, अ, चीज़ें हैं, ये अपने जीवन में एडजस्ट करो।
<laughs> हुँ।
ये दवाइयाँ नहीं हैं, ये सिर्फ एक सुपर फूड है जो आपको, जो अनाप शनाप हम खा लेते हैं, खाना पड़ता है, मजबूरी है, दुनिया में रहते हैं, शादी का कार्ड आ जाता है, शगन देना है, वहाँ पैसे पूरे करने होते हैं, पूरी स्टॉल निपटानी होती है, तो <laughs> तो, तो वो उसके, उसको उससे बचने के लिए कम से कम जब कांटे बिछ ही गए हैं तो मोटे-मोटे जूते पहन लो भाई, कांटों पे तो चलना है, तो मोटे जूतों का काम करता है आयुर्वेद, आयुर्वेद काम करता है जी।
हुँ, हुँ, हुँ। <chuckles> हाँ, हाँ, हाँ। खाओ कितना भी। <chuckles> बिल्कुल।
गुटखे की बात करो,
गुटखे कैसे सर?
गुटखा नहीं है जो तम्बाकू खाते हैं, हमारे सारे मजदूर लेबर खाती है,
हुँ। जी, जी, जी। उनको तो प्रोटीन पाउडर लगता है, उनको तो एनर्जी आ जाती है।
लगता है ना, आती है ना, बाकी लोग भी खाते। वो उनको मैंने एक बार बोला, हमारे Chandigarh लेबर चौक है, वहाँ सुबह सुबह लेबर इकट्ठी होती है।
हाँ।
अब तो मुझे अच्छे से जानने लग गए, पहले तो उनको पता नहीं था, मेरे इर्द गिर्द ऐसे आ जाते थे, पता नहीं लेबर चौक से लेबर लेने आए हैं।
जी, जी। लेबर लेना है।
तो अब जानने लग गए कि ये तो हमारा फायदा करके जाते हैं, गोयल साहब अच्छी बात बताते हैं। तो मैंने ना जी वहाँ जा कर के एक दिन अपना टेबल लगा के रख लिया। मैं ऐसे काम कई बार करता हूँ, कई बार मैं भीख भी मांग लेता हूँ किसी के लिए, हाँ।
जी। क्या बात कर रहे हैं?
<laughs> किसी के फायदे के लिए, हाँ, सेवा भाव में मांग लेते हैं, हम चौक पे चौराहे पे खड़े होके मांग लेते हैं।
<laughs> अच्छा, सेवा भाव में।
कई लोग तो मुझे जानते हैं, ऐसे ही दे जाते हैं, गोयल साहब खड़े हैं दे दो।
<laughs> हाँ, हाँ, हाँ।
<laughs> है ना। तो ये क्या है कि उस चौक में मैं गया, मैंने सबको पूछा भी गुटखा कौन कौन खाता है, सबने बोला हम खाते हैं।
हुँ। हाँ।
मैं कहा भी क्यों खाते हो? कहते हैं ये काम ही नहीं होता इसके बिना।
बिल्कुल।
मैं कहा इसका मतलब फिर अंबानी तो बहुत खाए, उसको तो दिन में बाल्टी भर के खाना चाहिए।
हाँ। जो इनकी ऐड कर रहे हैं अजय देवगन, अक्षय कुमार, इन्हें भी खाना चाहिए।
हाँ, हाँ, सबको खाना चाहिए। तो मतलब 2-3 को मैंने बताया, मैं कहा एक काम करो, आपको मैं एक चीज़ देता हूँ, वो आयुर्वेदिक है, उसका नुकसान नहीं है, आप उसको इस्तेमाल करो। अगर आपको लगे कि गुटखा छोड़ने के बाद ये खाने से हमें कोई प्रॉब्लम आई है, तो आप अ, गुटखा खा लेना, नहीं इसको ले लेना।
क्या दिया सर आपने?
हाँ, आज आपको बताते हैं। जितने भी लोग हैं सारे कर सकते हैं।
अच्छा।
हमने उनको दिया अजवाइन, खुरासानी अजवाइन आता है एक खास है, के एच यू आर ए, खुरा, खुरासानी अजवाइन।
पूरा।
एक तो अजवाइन होती है नॉर्मल अपने रसोई घर में, एक होता है खुरासानी अजवाइन।
जी।
जो खुरासानी अजवाइन है उसको लो भाई आधा चम्मच लेके सेंधा नमक उसमें डालो, जैसे चूना डालते हो, रगड़ो, चुटकी बजाओ, उसको रखो मुंह में।
अच्छा। हाँ।
और यकीन मानिए जी, अगर इंसान दिन में 20 बार गुटखा मुंह में लेता है या वो पिल्लो सा लगाता है, तो वो 2 बार लगा पाएगा।
<laughs> हाँ।
शरीर पूरा एनर्जी में रहता है। और इसको चाहे दिन में 10 बार ले लो, नुकसान नहीं, पाचन क्रिया ठीक होगी, ब्रेन फ्रेश रहेगा।
हाँ।
और जब मैंने उनको दिया तो वो मांगने लग गए, क्योंकि उस पर पैसा लगता था ना गुट गुटके के ऊपर।
Correct, correct.
उनको लगा यार इससे फायदा भी हो रहा है, गोयल साहब कुछ लेके भी नहीं जाते, अब हम हम तो भाई ऐसे ही दे आते थे। तो हाँ, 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 हाँ,
तो ऐसा जो आपने पूरा बताया ना प्रक्रिया, कि आपने नमक भी वैसे ही लिया, मतलब उनकी हैबिट वही है, चूना ढूंढेंगे नमक ले लिया, फिर वैसे ही रखेंगे।
बस आदत पूरी हो गई ना, बस उनका छूट गया।
एक नंबर। हाँ।
और ऐसे में बहुत लोगों का ऐसे छुड़ा।
क्या बात है, नशा इतनी इजीली छुड़ाया जा सकता है अगर सही, अगर गोयल साहब को कांटेक्ट कर लिया तो।
हाँ, हाँ, हाँ।
<laughs> कुछ शराब का ही बता दो सर, ये बहुत इनकी अर्धांगिनी वगैरह परेशान रहती हैं।
<laughs> हाँ। अ, शराब के लिए तो देखो कोई घरेलू उपचार काम नहीं करते।
अच्छा, कुछ ऐसा कि ऑल्टरनेटिव?
उसके लिए उसके लिए मेडिसिन देनी पड़ती है।
ओके।
हम लगभग नवंबर 2005 से एक मेडिसिन दे रहे हैं और बहुत ज़्यादा लोगों ने उसको लिया है, मतलब तीन साढ़े तीन लाख से ज़्यादा लोग उसका इस्तेमाल कर चुके हैं और फ़ायदा ले चुके हैं। और उसको देना भी हिडन होता है। अब कई बार तो बता के भी देना होता है, कोई खुद छो-, खुद से छोड़ना चाहता है उसको बता के दे देते हैं, कोई नहीं भी छोड़ना चाहता तो फिर उसकी वाइफ को, हाँ, उसकी वाइफ को समझाते हैं कि भाई इसको 10 बूंद लो, दही में, दूध में, खाने में, चाय, कॉफ़ी, कोल्ड ड्रिंक, किसी भी चीज़ में मिला के दे दो, सिर्फ बियर या शराब में मिक्स नहीं करना, अदरवाइज किसी भी चीज़ में आप इसको दे सकते हो।
अच्छा। अच्छा, वो मिलाया जा सकता है खाने में? ठीक है। हाँ।
तो उसको देने से पहले तीन महीने के अंदर अंदर जो इंसान शराब पीता है, शराब पीना बंद कर देता है तीन महीने के अंदर अंदर।
हम्म। क्या हो?
और उसके बाद उसको तीन महीने और देते हैं ताकि वो दोबारा कभी भी शराब की तरफ मुंह ना आए।
ये क्या बना दिया गोयल साहब, ये तो सुना ही नहीं मैंने ऐसा कुछ।
जादू है जी। ये ये एंटी अल्कोहल ही है।
क्या प्रोडक्ट है आपका ये? अच्छा।
एंटी अल्कोहल एक मेडिसिन है और बना ये भी इसी से है, जो अजवाइन वगैरह है, जीरा वगैरह, इन्हीं चीज़ों से बनाया है। क्योंकि होता क्या है, शराब की एक तलब लगती है। जो शराब पीने वाला आदमी है वो डेली सुबह जब बाथरूम जाता है, अकेला होता है टॉयलेट के अंदर, वो वहाँ उसके साथ कोई नहीं होता भगवान के बिना, वहाँ बैठ के कहता है कि यार आज नहीं पीनी, रात बहुत हो गया।
हाँ। हम्म।
डेली डेली जाता है वो, एक बार गिल्ट में जाता है।
गिल्ट में जा-, जाता है वो भी। ठीक है।
तो जैसे ही टॉयलेट करके ब्रश ब्रुश करके बाहर आता है, चाय वाय पीता है, थोड़ा शरीर ठीक होता है, ठीक है। जैसे ही चार बजते हैं शाम को, फिर कहता है यार जिंदाबाद मुर्दाबाद हो रही है अब दिमाग में, दो लगा लेते हैं, कल नहीं पिएंगे।
दो पैग। हाँ।
ऐसे करते करते बीस पच्चीस साल निकल जाते हैं, रोज कमिटमेंट करता है, रोज तोड़ता है।
हम्म।
ਤਾਈ ਤੇ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਤੇਰਾ ਲਾਰਾ ਨਹੀਂ ਸ਼ਰਾਬੀਆਂ ਦੀ ਗੱਪ ਵਰਗਾ। <laughs> शराबी की झूठ को गप, है ना।
<laughs> हम्म।
तो मतलब कह, कहने का ये है कि जब इंसान शराब पीता है तो उसका सेरोटोन टोनिन जो हार्मोन है ब्रेन के अंदर, वो कमजोर हो जाता है।
ओके।
वो वही वही उसको शाम को कहता है वो पीनी है, तो पी लेता है, तो फिर जी लेता है एक दिन, दूसरे दिन फिर फिर जी ले।
पीनी है।
ये उसके लिए ये जो दवा बनाई गई है ये सिर्फ हार्मोन को एक्टिव करती है, और जैसे ही उसका हार्मोन एक्टिव हुआ उसको शराब की स्मेल गंदी लगने लग जाती है।
हम्म।
और आपको जो चीज़ गंदी लगेगी नाक पे वो आप कभी नहीं लोगे, जो मर्जी हो जाए।
कभी नहीं।
अभी जैसे मैं आपको बताऊं, ये कैप्सूल है एक्स प्लस गोल्ड, ये हमारा आज की डेट में ये समझ लो कि पूरे भारत में हीरो प्रोडक्ट है।
जी। X plus gold. जी।
जो इंसान कहता है कि छह साल हो गए हम तो मियाँ बीवी बहन भाई की तरह रह रहे हैं, उनको खिला दो, पाँच छह दिन में कहेंगे अब शादी हुई है हमारी तो <laughs> अब ठीक हुए हैं।
हम्म, हम्म। अच्छा। <laughs> क्या बात कर रहे हैं।
मतलब कहने का ये तुरंत फायदा करता है। और ये आज मैंने अ, पंजाब का तो ये हीरो है, पंजाब में तो इसको कोई ऐसा बच-, भी इंसान नहीं है जिसको इसकी जरूरत हो और वो जानता ना हो इस प्रोडक्ट को।
जी, जी, जी।
लेकिन अब इसको मैं लेके आया दिल्ली, हरियाणा, हिमाचल, फिर उसके बाद हम निकल रहे हैं इधर, अ, अपना महाराष्ट्र, यूपी, बिहार, सारा पूरा ऑल पैन इंडिया।
हम्म। पैन India.
तो पैन इंडिया में जाने के लिए हमने क्या किया, अ, जो हमारी वेबसाइट खोल के देखना W W W dot Vaidwan dot com, उसमें क्या किया हमने, उसमें हमने इसके पांच कैप्सूल फ्री डाल दिए।
अच्छा, कि डेमो सैंपल टाइप।
हाँ, कि देखो लोग करोड़ों रुपया एडवर्टाइजमेंट पे डालते हैं, मैंने कहा अभी एक करोड़ का प्रोडक्ट अपनी एक सौ करोड़ की आबादी को दे दो, जिसको जरूरत है वो खाएगा।
ठीक है। हाँ। हाँ।
अब आप यकीन मानिए जी, मैं आपको अगर स्क्रीन पे दिखाऊं, हम्म,
हाँ।
ब्रांडिंग एक्सपर्ट हो सर आप।
अरे कमाल!
नाम से लेके कैसे सैंपलिंग करनी है, कैसे डेमो करना है।
हाँ आ, अभी अभी ये देखिए कितने हैं, पच्चीस हज़ार छः सौ बारह ऑर्डर। अभी चौदह बज के छः मिनट अभी का टाइम है, घड़ी देखो अपडेटेड है।
अपडेटेड है एकदम।
और ये आज ही की डेट चल रही है जी, ये अभी डेट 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 नहीं बदली है।
हाँ जी। अच्छा, ये सारे ऑर्डर अपडेट होते जा रहे हैं आपको?
हाँ, ये सब मेरे पास अपडेट होते हैं।
हाँ, हाँ, सारा टाइम ही आ रहा है अभी तक।
और इसमें ये देखिए, ये ऑर्डर खोला, ये बारह सौ बीस रुपये का प्रोडक्ट है, मात्र दो सौ उनचास रुपये दे के पेशेंट ले सकता है।
हाँ। क्योंकि कुछ ऑफर डिस्काउंट आपने
नहीं ऑफर नहीं साहब, दो सौ उनचास रुपये तो लेने हैं। फ्री की तो बंदे को कोई चीज़ फ़ायदा ही नहीं करती।
कीमत हम्म।
दो सौ उनचास हम इसलिए लेते हैं, शीशियों का खर्चा, इसके अंदर डिलीवरी का खर्चा, जो पैकिंग की टीम लगी, अब अब पैकिंग के लिए साठ लोग लगे हुए हैं, एक बंदे की पंद्रह हज़ार रुपया सैलरी है, तो वो भी इन, इनसे ही लेनी है।
डिलीवरी का। अच्छा। बिल्कुल।
फ्री तो हम सिर्फ कैप्सूल दे सकते हैं, वो भी इसलिए दिया कि इसको पांच कैप्सूल जब आदमी खाता है ना, फिर दोबारा हम हिंदुस्तानी फिर ढूंढता है और मंगाऊं और फ्री मंगाऊं, फिर जब फ्री मंगाने जाता है फिर आता है उसके ऊपर भाई बीस कैप्सूल मंगा, उसके साथ पांच आएंगे।
हाँ, फिर फिर मंगवाता है, करेक्ट।
अगली बार फिर बीस मंगाता है, पांच फ्री मिलते हैं, फिर भी देता हूं मैं, ताकि मैं चाहता हूं कि बैंक में पैसा रहने से अच्छा लोगों के दिलों में रहे।
हम्म।
तो वो चीज़ बहुत, एक्स प्लस गोल्ड ने मुझे सच में पंजाब में बहुत अच्छा रिस्पांस दिया और अब अब पूरे हिंदुस्तान से आ रहा है।
ये रिकमेंडेड फॉर मेल है।
हाँ, ये ओनली फॉर मेल है।
ओके।
और इसके साथ बहुत सारी बहनों ने एतराज़ किया, कहते गोयल साहब आपने हमारे लिए कुछ नहीं बनाया, इनको तो तकड़ा कर दिया।
हम्म, बात भी सही है।
तो फिर हमने उनके लिए बनाई एक्स प्लस टैबलेट।
पर फीमेल्स में क्या प्रॉब्लम्स आती हैं जो उन्हें रिकवर करनी है?
गोली। उनके अंदर ना बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ापन आ जाता है।
हम्म।
चिड़चिड़ापन क्यों आता है कि जब आदमी के अंदर वीकनेस होती है, वो उसको टच करता है, वो अपना काम तो कर लेता है, उसके बाद थोड़ा बहुत मतलब हाँ, अनमेच्योर रह जाते हैं।
हम्म। वो सेटिस्फाइड नहीं होते। बिल्कुल।
तो उनको फिर वो चिड़चिड़ापन, गुस्सा, हर वक्त कभी बीपी की प्रॉब्लम, कभी सर में दर्द, कभी कुछ, मतलब लेडीज के अंदर बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ जाती
और सर पता होता है क्या, लेडी तब वो नहीं दिखाएगी कि उससे वही प्रॉब्लम, वो बाकी चीजों में गुस्सा उतारेगी, तब तक कहेगी वो वो अंडरस्टैंडिंग प्ले करेगी, कोई बात नहीं।
हाँ, हाँ। हाँ, वो हाँ, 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 होता है, बिल्कुल जेन्युइन बात।
<laughs> है ना? होता है ऐसा।
लेकिन फिर अच्छा, अब मेरे साथ वो बात करते हैं, उनको ये लगता है कि Subhash Goyal तो हमारा भाई है, सिर्फ भाई नहीं सगा भाई। ऐसे मेरे साथ मोहब्बत है लोगों की कि जैसे रियल ब्रदर के साथ दोनों हस्बैंड वाइफ मेरे पास आके बैठते हैं, खुली बात करते हैं कि गोयल साहब आप बोलते हो ना टीवी पे कि हम हमारे पास लोग आते हैं बहन भाई की तरह बोलते, कहता हमारा भी वही काम है, क्या करें।
हम्म, हम्म, अच्छा। हाँ।
मतलब फिर देते हैं उनको गबरू पाउडर, मटियार पाउडर, साथ में X plus gold capsule, X plus gold tablet. तो इसके साथ एक जीवन में खुशहाली आती है।
भाई साहब जब आदमी चरम पे पहुंचकर थैंक यू बोलता है ना, वो सीधा ऊपर वाले के दरबार में लिखा जाता है कि यार इसके लिए भगवान के, इस इस बंदे के लिए Subhash Goyal ने कुछ किया।
किया है।
किसी को एक मिनट की स्माइल दे दो ना, करोड़ रुपए के दान से ऊपर चली जाती है वो। किसी को खुश कर देना, एक करोड़ दान करके आ जाओ, वो एक तरफ, किसी दुखी आदमी को थोड़ा सा खुशी दे दो,
ट्रू है सर। हम्म। वो बहुत ऊपर है।
वो है असली दान। तो ये होता है जी, ये हम ये कहते हैं कि पुण्य और साथ में फलियां, कि हम लोगों को दबा देते हैं और उनकी दुआ भी लेते हैं, पैसा भी लेते हैं।
हाँ।
अब पैसा यही रहना है, वो दुआएं जो है वो साथ जाएंगी।
सारे काम होते हैं। वो साथ जाएँगे।
तो ये जो चीजें हैं इनको लेकर के हम चले हैं और दिल में रखते हैं हिंदुस्तान, क्योंकि दिल है हिंदुस्तानी। अभी लोगों के घुटने हैं, जना गना ऑपरेशन कर लो।
अद्भुत सर। हाँ। वो ग्रीस, ग्रीस बड़ा वर्ड सुनते हैं हम।
हाँ हाँ, क्या है ये?
लिक्विड खत्म हो गया, ग्रीस खत्म हो गया आपके घुटनों का।
<laughs> हाँ, ये सारा फ्लूइड का पंगा है।
अच्छा।
अपने घुटने में साइनोवियल फ्लूइड है, उसको ये प्रॉब्लम तब आई जब हर कोई कहने लग गया ग्रीस।
ओके।
अब मान लो आप कहीं बैठे हो, दस दोस्त हैं, बीच में एक ने कहीं कह दिया यार आज ना स्टिफनेस सी हो रही है, बीच बैठे बैठे मजाक में बोल देंगे अरे ग्रीस ना खत्म हो गया हो, जा एक्सरे करा ले।
हम्म। हम्म।
उस समय तो आपने मजाक कर दिया, लेकिन वो इंसान एकांत में भी तो बैठता है ना, जब अकेला बैठता है तब सोचता है यार उसने बोला था, कहीं सचमुच तो नहीं। फिर वो डॉक्टर के पास जाता है सलाह लेने, डॉक्टर भी कह देता है ग्रीस ना खत्म हो गया, पक्का ठप्पा लग जाता है कि यार उसने भी कहा था, इसने भी कह दिया, मेरा तो ग्रीस खत्म हो गया भाई,
आपका बिल शुरू।
बस काम शुरू। एक्सरे करा, एक्सरे कराया, ठीक है थोड़े दिन दवाई खा ले, फिर ठीक, वो दवाई दे दी, चक्कर हो गया दवाई का शुरू। फिर आता है छः महीने के बाद कि अब कुछ ठीक नहीं लगा, एमआरआई कराते हैं, ये कराते, ऐसा चक्कर चलता है इंसान ऐसा चक्कर भी में चला जाता है जैसे अभिमन्यु चक्कर भी उसे बाहर नहीं आया, वो भी नहीं आता।
वो भी नहीं आता।
और उसके लिए हमारे जो भगवान हैं बहुत बड़े कलाकार हैं, उनसे बड़ी कलाकारी क्या होगी।
हम्म।
आपको बनाया, मुझे बनाया, नाक में जरा सा भी चेंज नहीं है, कान में जरा सा भी चेंज नहीं है, होंठ चेंज नहीं है, आंखें चेंज नहीं, ये बाल चेंज नहीं, कुछ भी चेंज नहीं, लेकिन एक दूसरे की शक्ल में सब चेंज है।
सब अलग है।
कैसे किया उसने, है ना? तो मतलब कहने का कि उसने बनाया गोंद, पेड़ होते हैं ना, पेड़ों को गोंद लगती है, गम लगती है ना, तो वो जो गोंद है वो जैसे इंसान के शरीर में सबसे ताकतवर चीज क्या है, बीरज।
जी। हम्म।
बीरज से बच्चा पैदा होता है, ठीक ऐसे ही पेड़ का सबसे ताकतवर एक्सट्रैक्ट क्या है, वो गोंद।
करेक्ट।
है ना? हम उससे किताबें जोड़ते रहे, हम पतंग जोड़ते रहे <laughs> लेकिन वो असली चीज है।
हाँ, हाँ, हाँ। तो कुछ-कुछ पेड़ों में ल- लगा रहता है आगे से स्टिकी स्टिकी सा लगता है वो।
लगा रहता हाँ, हाँ, स्टिकी स्टिकी लगता है ना। तो वो जो गोंद है उसको हमारे वैद्य जी ने कलेक्ट किया,
ठीक है।
उसके ऊपर काम किया, तो वो गोंद जो है वो बन के आया घुटनों का ग्रीस, समझ में आया लोगों को। उसको फिर हमने दिया लोगों को काला गोंद जंगली।
ये प्रोडक्ट है आपका?
हाँ, जंगली काला गोंद ये पड़ा है।
अच्छा सर, ये है काला गोंद।
हम्म।
ये प्रॉपर उन पेड़ों की छाल से निकला हुआ।
हाँ, हाँ। ये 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 पता क्या है, ये इसकी कलेक्शन होती है। अब ये काले गोंद से तेल बना, ये स्प्रे घुटने पे।
ये हम डायरेक्ट लगा सकते हैं और ये हमें खाना है।
हाँ, ये हाँ, ये पेन किलर का काम करता है।
सर ये मैं ज़रूर ले जाऊंगा आपसे।
लेके जाना।
<laughs>
अ, ये ना पेन, ये इसके लिए दवाएं मिलती हैं बुजुर्गों की। ऐसे स्प्रे किया, तेल लगाया, घुटना जो बिल्कुल काम पे जाने को दिल नहीं करता था वो भी चल पड़ता है।
इंस्टेंट।
और काला गोंद जो है घुटनों के ग्रीस के लिए, और इसको हम देते हैं पंचम हल्दी के साथ। जो पंचम हल्दी है ना जी हमारी, वो आप गूगल सर्च करना, सिर्फ गूगल पे जाके आप देश के किसी भी कोने में बैठे हो, दुनिया के किसी भी कोने में बैठे हो, आप अपना मोबाइल खोलो, उस पे जाके गूगल पे लिखो पंचम हल्दी, पंचम हल्दी एक ही निकलेगी,
ठीक है। पंचम हल्दी, ठीक है। पंचम हल्दी एग्जिस्ट नहीं करती वरना।
एक ही निकलेगी सबसे ऊपर। इतने लोग इसको लाइक कर रहे हैं, ले रहे हैं, खा रहे हैं। मतलब पहले तो ये लेके जाते हैं छोटा डब्बा, हम भी ऐसे ही एडवाइस करते हैं कि ये लेके जाओ। साथ में हम कहते हैं अगर आपके घर में बच्चे हैं उनको भी देना शु-, लोग देना शुरू कर देते, बच्चे, बूढ़े, दीदी, मामा, चाचा सब।
नॉर्मल हल्दी से अलग है।
अलग है।
आप कहते हैं नॉर्मल हल्दी के बहुत बेनिफिट है, पर इसमें क्या खास है फिर?
हाँ, ये ये कुछ और है।
कैसे?
ये लोग, लोगों को हम कहते थे भाई हल्दी खाओ, वो कहते ये खाएं कौन सी, हम बताते रहे कि ये मिला के खा लो ये।
हाँ।
फिर धीरे धीरे लोग कहने लगे गोयल साहब बनाना बड़ा मुश्किल है, आप ही दे दो, हम तो पीजी में रहते हैं, कोई कहता था हम फौज में रहते हैं, कौन बनाए, कहाँ जाए।
पर हेल्दी एक सॉरी मैं बीच में इंटरप्ट कर रहा हूँ, आप हेल्दी प्रिस्क्राइब क्यों करते हो?
हम्म।
हेल्दी के क्या बेनिफिट है?
हल्दी, हल्दी का जो बेनिफिट है ना जी, पैर से लेके सर तक हजारों बेनिफिट है इसके, हल्दी के।
हल्दी के।
ये हड्डियां मजबूत करती है, कैंसर के सेल पैदा नहीं होने देती, और सबसे बड़ी बात है कि ये आपके लीवर को डिटॉक्स करती है।
अच्छा।
और इसमें एक चीज़ और बताता हूँ, ये गठिया जोड़ों का दर्द कोई भी हो उसको ठीक रखती है। शुगर, हाँ, शुगर को कंट्रोल, खाते ही नहीं लोग, सब्जी में खा, सब्जी में भी ये कह के खाते हैं रंग बनाना, ये कलर बनेगा इससे, आ, पीली सब्जी हो जाएगी, ऐसा नहीं है।
नॉर्मल हल्दी जो सबके घर में है। हम्म। पीली बन जाए बस।
अगर इसमें बताता हूँ, जितने भी लोग आपका ये प्रोग्राम सुनेंगे, मैं सबको बताना चाहता हूँ कि ये घर पे बनाओ।
अब इसमें क्या खास है सर? जी।
मैं बहुत सारे नुस्खे बताता हूँ जो अभी भी बताए हैं मैंने कि घर पे बनाओ। अगर आपको घर पे ना मिले तो गूगल पे जाओ, सर्च करो और खरीद लो। मतलब ये नहीं है कि आप मुझे फ़ोन कर कर के तंग मत किया करो, मैं नहीं सुन पाता। देखो इतने फ़ोन हैं जी दिन में, नहीं सुन पाते। फिर नीचे लिख देते हैं कि भी बैठ के गोयल साहब क्यों बोल बोलते रहते हो, फ़ोन तो उठाते नहीं। भाई आपको दिन में 200 फ़ोन आएगा, कितने उठाओगे?
जायज़ नहीं है, नहीं उठा पाए।
नहीं उठा पाते। तो ये आपको मैं बताता हूँ, घर पे बनाओ। नंबर एक काली हल्दी सबसे बढ़िया।
ठीक है।
नंबर दो सेलम की जो नॉर्मल हल्दी अपने रसोई घर में होती है। उसके बाद दारू हल्दी।
दारू हल्दी?
हाँ दारू, वो पीने वाली दारू नहीं, ये दारू हल्दी ये लकड़ी होती है एक, उसका पाउडर बनता है।
दारू हल वो भी हल्दी हो जाती है।
हाँ इसका नाम ही है, आप गूगल सर्च करेंगे दारू हल्दी तो वो लकड़ी के शेप में आपके सामने आएगी।
ठीक है।
फिर है इसमें अंबा हल्दी, वो भी एक लकड़ी शेप में होती है। अंबा हल्दी के बाद है इसके अंदर मैदा सक लकड़ी, जिसको हम बोलते हैं जंगली हल्दी। पांच हल्दियों का मिश्रण है, पांचों मैंने बोल दी। आप वीडियो को बैक करके सुनिए, देखिए, संभाल के रखिए, सेव कीजिए, कुछ भी करिए। ये ये नुस्खा बार बार बोला नहीं जाता, दिया नहीं जाता। या फिर इसके बारे में ज़्यादा पढ़ना है, गूगल पे चले जाना W W W dot Vaidwan dot com पे, या सीधा ही लिखना गूगल पे पंचम हल्दी, सीधा यही आएगी।
हम्म।
सारा नुस्खा लिखा हुआ, घर पे बनाओ। अगर आपको लगता है घर पे बनाना मुश्किल है, यहाँ तो बटन ही दबाना है तो बटन दबाओ, घर पे मंगा लो, जैसे मर्जी कर लो।
ऑर्डर करो।
तो ये सबसे बढ़िया चीज़ है। इस हल्दी का आधा चम्मच, एक कप दूध, उसमें घोल करके उसके साथ ये काला गूंद का कैप्सूल खाना है, तेल लगाना है, रात को सो जाना है।
ठीक है। अच्छा।
सुबह उठते ही इंसान बेड से कहता है गोयल साहब thank you, thank you Goyal साहब, बड़े दिनों के बाद आज कुछ आराम मिला है।
धन्यवाद। 60 साल का बंदा 40 का। सर आप हल्दी की बात करिए, मैं ना ऐसी कुछ और ऐसे ही नाम ले लेता हूँ घरेलू चीज़ों के, आप उन्हें रेट करना या अगर आप उनके बारे में कुछ दो शब्द कुछ भी बोलना चाहें। गिलोय बहुत सुनते हैं हम, डेंगू वगैरह कैंसर वैंसर में सुनते हैं गिलोय खाओ, गिलोय का वो पियो काढ़ा सा बना के, गिलोय कैसा है?
गिलोय, गिलोय एक अमृत जिसको बोलते हैं।
गिलोय। हम्म।
जब समुद्र मंथन हुआ था तो भगवान श्री धन्वंतरी जी एक कलश जो है वो अमृत का कलश लेके प्रकट हुए थे, आपको पता होगा।
हाँ। जी जी जी।
वो असुरों में और देवताओं में वितरण हुआ, जो ग्रंथ में लिखा ये।
बटना था।
तो वो आ, किसी कारण वो उसको लेकर के मोहिनी रूप में भगवान विष्णु जी वो कलश लेकर के आ, भागे, तो वो हिमालय पे छलक गया।
ठीक है।
जहां जहां वो छलका वहां वहां गिलोय पैदा हो, गिलोय पैदा हो।
गिलोय। इतना इतना अच्छा है वो।
हाँ, जिसको संजीवनी कहते हैं वो गिलोय है। जो लोग गिलोय ले लेते हैं, गिलोय का एक्सट्रैक्ट ले लेते हैं, जैसे हमारे वैद्य जी ने तो गिलोय का कैप्सूल ही बना दिया था, वो भी लेते हैं लोग।
<laughs> अच्छा। अच्छा।
हाँ, जो लोग गिलोय लेते हैं भाई साहब, उनका ग्लो जा ही नहीं सकता बॉडी से।
ऐसे नहीं उसका गिलोय नाम रखा हमारे बुजुर्गों ने।
हम्म।
तो वो एक रसायन है और वो कुदरत की देन है, इसको कोई बोता नहीं, बीजता नहीं, ये अपने आप पैदा होती है। आप देखना कहीं भी अपने आप पैदा होती है।
हाँ, और बेल बन जाती है बहुत।
हाँ, बेल बन जाए, इसका इतना सा कलम लो, कहीं भी गाड़ दो, चल पड़ती है। ये वो संजीवनी है, जहाँ मर्जी इसको लगा दो, जहाँ कोई फसल नहीं होती वहां ये होती है।
ये अरान का तेल, इनकी भी आप बहुत बातें करते हैं, इनका क्या बेनिफिट है?
हम्म। अरिंड का जो तेल है, अरिंड का तेल जो है वो कब्ज के लिए बहुत बेहतर है, जिनको कब्जियत रहती है वो एक चम्मच अगर लेते हैं। दूसरा, ये हड्डियों के दर्दों के लिए बेहतर है, ये शरीर के लिए बहुत बेहतर है, मतलब ये शरीर का पोषण करने वाली चीजें हैं। जैसे अरिंड है, ये भी देखो आप, कोई इसको बीजता बोता नहीं है, खड़ी होती है, अपने आप पैदा होती है। मतलब ये रसायन प्रोडक्ट हैं जो गॉड खुद पैदा करते हैं, संजीवनी है ये सबसे बेहतरीन चीजें हैं।
पैदा कर।
अरिंड का तेल ले लो भाई साहब, अरिंड का पाउडर ले लो भाई साहब, और गिलोय, गिलोय का पाउडर ले लो, एक्सट्रैक्ट से बना हुआ कैप्सूल ले लो, कमाल की चीजें हैं।
जी जी जी। सर एंडिंग नोट की तरफ ले जा रहे हैं अपना पॉडकास्ट।
<laughs>
जाते जाते आपसे एक मैसेज जरूर मांगूंगा मैं, बट उससे पहले लास्ट चीज़ है, मुझे पता है बहुत गलतियां करते हैं हाउस होल्ड्स में, कुछ ऐसी गलतियां जो आपको लगता है कि यार इंडियन हाउस होल्ड में बहुत होती हैं, इन चीज़ों को थोड़ा कम वम करो।
हाँ।
आप नहाने का तरीका बताते हैं, आप सुबह उठते ही आप ठंडा गर्म पानी पीने का बताते हैं, कुछ उन्हीं पे नज़र डाल दीजिए।
पता क्या है, जो नहाने की बात है
जी।
उसमें अपने जो पैर है और अंडर आर्म, दो चीजें बहुत साफ रहनी चाहिए। एक नाभि, तीन चीजें। नाभि के अंदर आप स्पेशल जो भी साबुन शैम्पू लगाते हो, नाभि में ऐसे लगाओ, मलो, उसको धो डालो।
हाँ जी।
उसके बाद धीरे से ऐसे अपना कोई भी तेल लो, इसमें मिला दो, लगा दो। और कोशिश करो कि नारियल का तेल हो आधा चम्मच, और एक चम्मच हो देसी घी, वो भी गाय, गाय का, उसको मिक्स करके रखो। ये मात्रा बताइए, बढ़ा भी सकते हो उसी तरीके से रेशो, तो उसको रखो। बच्चे छोटे हैं उनको तो जरूर करो। तो ये गाय का घी यहाँ और अंडर आर्म ऐसे ऐसे मलो, जोर से मलो और उसके बाद नहा लो।
हम्म।
और पैरों में भी कुछ ना कुछ तेल जरूर लगाओ। जैसे ये नाखून है, इनके अंदर ऐसे रुई को गिल्ला करके, कॉटन डिप करके सरसों के तेल में ही लगा लो।
हम्म। अच्छा।
तो उससे क्या होता है कि हमारी जो स्किन है इसका पोषण होता है।
अच्छा।
जैसे ही आप ये काम करके हटोगे, पैरों पे भी, इस पैरों में थोड़ा सा झामा चला दिया करो, जो होता है ना उसको
अच्छा।
रग करने
अच्छे से रगड़ने का। कुछ नहीं मिले तो जुराब ले लो पुरानी, उसी से रगड़ दो। तो रगड़ के साबुन के साथ कोशिश करो कभी कभी जो कपड़े धोने का पुराना निरोल साबुन होता था वही साबुन पैरों पे इस्तेमाल करो। पैरों की जितनी गंदगी आप हटाओगे उतनी बीमारियां कम होगी।
कहते हैं सर स्किन भी ब्रीथ करती है हमारी, स्किन भी सांस लेती है हमारी।
हाँ लेती है ना, लेती है। आप कभी ग्लव्स पहनो प्लास्टिक के, रबड़ के, आप पहन के पाँच मिनट बैठ के दिखाओ, उतारने पड़ते हैं।
हाँ।
क्यों? यहाँ से सांस रुक जाता है, यहाँ से सांस लेती है,
अच्छा, ये कोई नहीं जानता सर।
नहीं होती, गिल्ला होता है, वो गीला हो जाता है, हो जाता है ना अंदर से ग्लव्स, हाथ गीले हो जाते हैं।
हाँ। बिल्कुल हो जाता है, बिल्कुल हो जाता है।
क्यों होते हैं? पसीना कहाँ से आ गया? हाँ, तो यहाँ से सांस बंद हो गई तो वो पसीना छोड़ दिया उसने। फिर हम उतारते हैं, कहते हैं यार आराम से आ गया। तो, तो घर जाके शूज उतारते हैं, सॉक्स उतारते हैं, कितना आराम आता है, मिलता है।
हाँ, अच्छा लगता है, अच्छा लगता है। हाँ। आराम मिलता है।
क्योंकि वो हमारी जो नाखून है उससे हमारी स्किन जो है वो सांस लेती है। और दोनों जगह पे अगर आप तेल बराबर लगाते हो और इसको रगड़ रगड़ के साफ करते हो तो जीवन में आपको कभी भी तनाव नहीं आएगा, स्ट्रेस नहीं आएगा, बॉडी पे ऊपर वजन नहीं आएगा, बॉड देह के ऊपर कोई ऐसा स्ट्रेस नहीं आएगा जो आपको मुश्किल कर दे। ऐसी चीजें ये इस्तेमाल करनी चाहिए। और जो बात आपने कही सुबह गर्म पानी ठंडे पानी की, अगली बात बात करेंगे आपसे।
डन सर। सर जाते-जाते सारे दर्शकों के लिए कोई एक मैसेज, और मुझे पता है आप लोगों के माइंड में बहुत सारे कन्फ्यूजन्स, बहुत सारी क्वेरी, फीडबैक, क्वेश्चंस होंगे हमारे लिए, उसके लिए हमारा सेकंड पार्ट आएगा या फिर आप कमेंट्स भी ड्रॉप करना। बट सर जाते-जाते आपका एक मैसेज सबके लिए, हेल्दी लिविंग या किसी भी चीज़ के लिए।
बहुत जरूरी है। मैं थोड़ा सा इस मामले में बहुत आध्यात्मिक हूँ कि जिन घरों में माँ बाप हैं, कभी कभी उनके साथ बात किया करो, पूछा करो कि कहीं कोई चीज़ की ज़रूरत है, हम हैं ना, बताओ क्या चाहिए।
जी।
कुछ नहीं मांगते वो, उल्टा आपको ही देंगे। बस इतना काम करना, कभी सरसों का तेल लेकर के, हल्दी दूध में डाल करके उनको पिलाना और पैरों में सरसों का तेल लगाना, आपके बहुत रुके हुए काम हो जाएंगे भैया। पितरों को तो बहुत खिलाते हो श्राद्धों में, कभी जिंदा पिता माता को खिला के देखो, मैंने ये अनुभव किए। दूसरा, पति पत्नी आपस में दिन में एक बार आई लव यू जरूर बोला करो।
I love you.
I love you अपनी वाइफ को बोलो आई लव यू।
<laughs>
वो वाइफ को भी चाहिए, चुन्नी सी मुंह में लेके बोल दे आई लव यू जी, बोल दिया करो। क्यों? उससे क्या होता है, जिंदगी में एक बहुत बड़ा निखार आता है। और ये तजर्बा करके देखना, आप ऑफिस से निकलते वक्त अपनी वाइफ को मैसेज डालो आई लव यू, घर जाके देखना कितनी सेवा होती है। फर्क पड़ता है भाई साहब। कई बार कहते हैं लोग कि प्यार तो करते हैं, जताने की क्या जरूरत है, कुछ चीजें जतानी पड़ती है। ऐसी बात नहीं है। हर कोई चाहता है कि हमें कोई भी कभी कोई फूल दे दे आके। कभी कभी माँ बाप चाहते हैं हमने बच्चे को नौ महीने पेट में रखा, यार इसका कभी वो ये तो कह दे कि आपकी वजह से मैं दुनिया में हूँ, यही मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। तो माँ-बाप से अगर माँ अपने बेटे को आई लव यू बोलती है, बेटा अपनी माँ को आई लव यू बोलता है, तो अगर दादा-दादी दोनों एक दूसरे को आई लव यू बोलते हैं तो पूरा परिवार खिल जाता है। तो ये आई लव यू वर्ल्ड वो नहीं है। ये वो है कि हम पूरा परिवार एक साथ हैं, एक दूसरे को मोहब्बत करते हैं। इसका मतलब ये होता है और बीमारियाँ उस घर में कभी टिक नहीं सकती जिस घर में आई लव यू का राज होता है।
सर ये आंसर मैं बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, बट आपने सच में प्यारा आंसर दिया सर बहुत।
जी। <laughs> क्या बात!
बहुत अच्छा लगा सर। आपको कैसा लगा सर?
जी, बस आपके आपके साथ हमेशा ही अच्छा लगता है, आज भी अच्छा लगा।
बतलाइए मैं आके। Thank you sir.
जी, धन्यवाद।
Thank you.